देश के कई राजियों में मौनसून की जोरदार बारिश हो रही है दिल्ली उत्राखांड हिमाचर प्रदेश महारास्टर समेत कई राजियों में जोरदार बारिश हो रही है इसकाई में ट्वैदर की एक रिपोर्ट के मुताबित पूर्वी मदर प्रदेश और उससे सते चौतिस गड़ पर कम दबाव का छेतर बना हुआ है जुसके साथ एक चक्रवाती परिसंचुरंड बना हुआ है वहीं दक्षिन गुजरात केरल तट पर औस तर पर एक ट्रफ ब वासर विभाग ने का है कि अगले तीन दिनों में गुजरात में कई इलाकों में बारिश हो सकती है और इसके अलावा महरास्टर के कई इलाकों में बरसात होगी पंच्वाब हर्याना के कई इलाकों में कलजूरदार बारिश हो सकती है इसकाई मेट वेदर की रिपोर्ट के हलकी बारिश की संभावना है हालकि कुछ इलाकों में भारी बारिश भी हो सकती है वह आपको बता दे कि स्काइमेट वेदर की रिपोर्ट के मुताबित इस महीने के आखरी तक दिले NCR में नियमित रूप से बारिश होगी मौसम विभाग ने कहा है कि ओडिशा के कई इलाकों में अगले तीन दिनों तक बारिश हो सकती है आपको उतादे कि 36 गड़ पर केंद्रे एक स्पस्ट नेमन दबाव का शेत्र बना हुआ है अगले 24 गंटे के दौरान चातिसगार और डिशा, गुजराद, कौंकर, गोवा समेत कई और राज्यों में बारिश की संभावना है इसके अलावा पूर्वी राजस्तान के कुछ हिस्सों में भी मध्यम से भारी बारिश की संभावना है मौसम विभाग ने कहा है कि मध्यप्रदेश के कुछ हिस्सों में भारी बारिश हो सकती है इसकाइम एक वेदर की एक रिपोर्ट के मुताबद अगले 24 गंटे के दौरान गुजराद, कौंकर और गोवा और साथ ही पूर्वी राजस्तान के कुछ हिस्सों में मध्यां से भारी बारिश हो सकती है इसके अलावा मध्यप्रदेश, चातिसगर, विदर्व और तर्टिय करनाटक के कुछ हिस्सों में हलकी से मध्यां बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश की भी संभावना हो सकती है वह सेकेम और पुर्वोतर भारत पाश्ची में उत्तर प्रुदेश, उत्राखंड, हिमाचर प्रुदेश, पंज़ाब के कुछ हिस्ते हर्याणा, दिल्ली, मराथवाडा, मधिर महरास्र में हलकी से तेज बारिश हो सकती है ऐसे तमाम बड़े खबरों के लिए देखते रहें केलांचल टाइम्स